इस वीडियो में हम 13.3 का प्रश्न नंबर 5 सॉल्व करेंगे। 1 से लेकर 4 तक प्रश्न हमने सॉल्व कर लिए हैं। अगर आपने इन सवालों को नहीं देखा है तो लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। प्रश्न नंबर 5 आपको दिया है, 8 मीटर ऊंचाई और आधार की त्रिज्या 6 मीटर वाले एक शंकु के आकार का तंबू बनाने में 3 मीटर चौड़े तिरपाल की कितनी लंबाई लगेगी। यह मानकर चलिए कि इसकी सिलाई और कटाई में 20 सेंटीमीटर तिरपाल अतिरिक्त लगेगा। पाई का मान हमें यहाँ पर 3.14 रखना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम इस सवाल को थोड़ा सा समझ लेते हैं ताकि आप इस सवाल को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएँ। देखिए स्टूडेंट्स, सवाल में आपसे बोला गया है कि आपको एक शंकु के आकार का तंबू बनाना है तिरपाल से, जिसकी ऊंचाई आपको 8 मीटर दी हुई है और त्रिज्या आपको 6 मीटर दी हुई है। ठीक है, आपसे कहा है इस तंबू को बनाने में लगने वाले तिरपाल की अगर चौड़ाई 3 मीटर है तो इसकी लंबाई क्या होगी। ठीक है, यही पूछा है। और आपसे कहा है 20 सेंटीमीटर इसमें एक्स्ट्रा तिरपाल लगेगा, अतिरिक्त तिरपाल लगेगा सिलाई वगैरह में। तो इसको अभी हम बिल्कुल छोड़ देते हैं, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। ओके, तो यहाँ तिरपाल आपको किस रूप में मिलेगा? ये, ये मिलेगा वही आयत के रूप में। क्यों? क्योंकि यहाँ देखो आपको ये चौड़ाई 3 मीटर दे दी है और आपसे लंबाई पूछी गई है, तो तिरपाल किस रूप का होगा भाई? आयत के रूप का होगा। ठीक है, ओके। अब इस पूरे तिरपाल से आप क्या कर रहे हैं, इस तंबू को बना रहे हैं। ये पूरा का पूरा तिरपाल आप इस तंबू में लगा रहे हैं। अभी इसको आपको नहीं देखना है, ठीक है, इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। ठीक, तो पूरा तिरपाल आप इस तंबू को बनाने में लगा रहे हैं। तो इस तंबू को बनाने में लगे तिरपाल का क्षेत्रफल क्या होगा? तो आप कहेंगे सर हम इसका वक्र पृष्ठ बना रहे हैं तंबू का, नीचे का पृष्ठ ये वाला नहीं बना रहे हैं, केवल वक्र पृष्ठ बना रहे हैं। तो इस तंबू को बनाने में लगे तिरपाल का क्षेत्रफल इस तंबू का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर ये होगा भाई पाई आर एल, यानी तंबू में लगने वाले तिरपाल का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर एल। ठीक है, यहाँ मैं आपसे पूछ तिरपाल का क्षेत्रफल क्या होगा, तो आप कहेंगे सर ये आयताकार है तो ये होगा लंबाई गुणा चौड़ाई। बिल्कुल बात ठीक है। ओके, अब देखिए ये वाला तिरपाल ही आपने इसमें लगाया है, यहाँ पर तिरपाल का क्षेत्रफल आपका पाई आर एल है और यहाँ पर है लंबाई गुणा चौड़ाई। तो ये दोनों क्षेत्रफल कैसे हैं, बराबर हैं या नहीं है? बिल्कुल बराबर हैं, क्योंकि ये दोनों तिरपाल हमारे सेम हैं, एक ही माप के हैं। जो तिरपाल ये है वही तिरपाल ये है, इसी से तो आपने इसको बनाया है, तो इनके क्षेत्रफल भी आपस में बराबर हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर हमें ये दोनों बराबर मिल गए। अब लंबाई हम आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ आप पाई आर एल का मान रख लेंगे, यहाँ चौड़ाई आप रख लेंगे, तो आपको लंबाई बहुत आसानी से मिल जाएगी। और लास्ट में आपको जो भी लंबाई निकल कर आएगी इसमें आपको इस 20 सेंटीमीटर को प्लस कर लेना है, वही आपकी तंबू में लगे तिरपाल की कुल लंबाई हो जाएगी। अब इस 20 सेंटीमीटर को आप लंबाई में ही क्यों प्लस करेंगे, क्योंकि चौड़ाई तो आपको फिक्स दे रखी है ना तीन मीटर, इसका तो आप कुछ नहीं कर सकते हो। अब ये जो एक्स्ट्रा तिरपाल है ये कहाँ जाएगा भाई, इसको भी आपको प्लस करना है ना, तो किसमें प्लस करेंगे, लंबाई में ही प्लस करेंगे। अगर प्लस नहीं करेंगे तो ये कहाँ लेकर कहाँ जाओगे, तो इसको हमें लंबाई में प्लस कर लेना है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। सवाल में आपको तंबू के आधार की त्रिज्या 6 मीटर दी है, ऊंचाई 8 मीटर दी है। तो सबसे पहले हम तंबू की तिर्यक ऊंचाई निकाल लेते हैं क्योंकि हमें इसकी आवश्यकता पड़ेगी। तो वही इसके लिए फॉर्मूला आप लगाएंगे H square plus R square root के अंदर एच का मान 8 रखेंगे, 8 स्क्वायर आर का मान 6 रखेंगे, 6 स्क्वायर ये आ जाएगा रूट के अंदर आठ गुणा आठ चौंसठ हो जाएगा, प्लस छः गुणा छः छत्तीस हो जाएगा रूट के अंदर, चौंसठ प्लस छत्तीस सौ हो जाएगा रूट के अंदर। तो यहाँ हमें मान मिलेगा 10 और ये होगा हमारा मीटर। तो हमें एल मिल गया 10 मीटर, ठीक है। अब हमें तिरपाल की चौड़ाई दे रखी है, तिरपाल की चौड़ाई दे रखी है 3 मीटर, लंबाई हमसे पूछी गई है। तो यहाँ हमें लिखना है तंबू बनाने में लगे तिरपाल का क्षेत्रफल बराबर तंबू का वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल। भाई तंबू बनाने में कितना तिरपाल लगेगा, तंबू के वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख लीजिए। अब देखिए तंबू बनाने में लगे तिरपाल का क्षेत्रफल क्या है, यहाँ तिरपाल किस रूप में दे रखा है, अभी हमने देखा आयत के रूप में, तो यहाँ क्षेत्रफल होगा तिरपाल का लंबाई गुणा में चौड़ाई, लिख सकते हो आप भाई तिरपाल का क्षेत्रफल की जगह ये लिख सकते हो बिल्कुल। और इधर आप फॉर्मूला पाई आर एल, ठीक। अब मान रख लेते हैं, लंबाई हमें निकालनी है, चौड़ाई हमें 3 मीटर दे रखी है, यहाँ हम पाई का मान 3.14 रखेंगे, आर हमें 6 मीटर दी हुई है और एल हमने 10 मीटर निकाली है, यहाँ से हमें लंबाई मिल जाएगी, लंबाई बराबर इधर 3.14 गुणा 6 मीटर गुणा 10 मीटर और बटे में आ जाएगा ये आपका 3 मीटर, 1 मीटर से ये मीटर कैंसिल हो जाएगा, 3 से 6 दो बार में कैंसिल हो जाएगा। इन सब की आप गुणा करोगे तो आपको मिलेगा बासठ दशमलव आठ जीरो मीटर। ये आपकी लंबाई यहाँ निकल कर आ गई बासठ दशमलव आठ जीरो मीटर। अब सिलाई आदि में भी तिरपाल लगाए तो आप लिखेंगे सिलाई आदि में लगा अतिरिक्त तिरपाल बराबर 20 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको हमें इसमें प्लस करना है, ये हमें मीटर में दे रखा है तो इसको भी हम मीटर में चेंज कर लेते हैं। तो मीटर में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 100 से भाग, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करते हैं तो 100 से भाग देते हैं, ठीक है। 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, 10 से 2 को भाग दोगे तो आपको मिलेगा 0.2 मीटर, ओके। अब इस चीज़ को आपको लंबाई में प्लस कर लेना है तो ये हो जाएगा तंबू बनाने में लगे तिरपाल की कुल लंबाई। तो आपको यहाँ लिखना है तंबू बनाने में लगे तिरपाल की कुल लंबाई यह आपकी बासठ दशमलव आठ जीरो मीटर प्लस इसमें करना है जीरो दशमलव दो मीटर। इन दोनों को जोड़ोगे तो आपको मिलेगा तिरसठ दशमलव जीरो जीरो मीटर, ठीक है। अब देखिए दशमलव के बाद केवल जीरो जीरो हैं तो ऐसे में आप दशमलव जीरो हटा लीजिए तो ये हो जाएगा तिरसठ मीटर और यही है आपका उत्तर। तंबू बनाने में लगे तिरपाल की कुल लंबाई तिरसठ मीटर। तो उम्मीद है आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो लेक्चर में। धन्यवाद।